ये भी एक गुत्थी है कि लोगों ने कहा साहब नेता इतने बड़े बनते हैं Imran Masood, चुनाव एक नगरपालिका की चेयरमैनी जीते, एक विधायकी जीते 2007 से 12, 2012 विधानसभा हारे बेहट से, 2014 लोकसभा हारे, 2017 की विधानसभा हारे और 2019 की लोकसभा में तो लोगों ने कहा कि गत हो गई, छीछा लेदर हो गई, ऐसे शब्द इस्तेमाल किए। लगातार चार चुनाव हारे और लोगों ने कहा कि अगर Imran Masood पांचवा चुनाव हार गए तो ये उनका आखिरी चुनाव होगा, क्योंकि दावेदार तो बहुत हैं सहारनपुर में।
मेरे दादा सत्रह चुनाव हारे हैं, सत्रह चुनाव हारे हैं मेरे दादा। हारने से जीतने से नेता नहीं बना करते हैं, हारने जीतने से सिर्फ एमपी एमएलए बन सकते हैं, लीडर नहीं बन सकते हैं। मैं तैंतालीस हज़ार पे एमएलए बनाऊँ, सतासी हज़ार पर दूसरा इलेक्शन हारा, चार लाख दस हज़ार पर पार्लियामेंट हारा, जिस जो आज तक रिकॉर्ड वोट है जो मिला ही नहीं था जब तक किसी को, जीतने वाले को भी नहीं मिला था उतना, मैं उतना वोट लेकर के आ रहा हूँ। 2016 में मैंने एमएलए जिताया, समाज समाजवादी पार्टी के जो मंत्री थे उनकी डेथ हो गई थी, बाई इलेक्शन हुआ, मैंने कांग्रेस के सिंबल पर अपना एमएलए जिताया। 2017 के अंदर मैं इक्यानवे हज़ार वोट लेकर के आ रहा हूँ। 2019 के इलेक्शन के अंदर गठबंधन के बावजूद, गठबंधन के तूफान के बावजूद दो लाख दस हज़ार वोट लेकर के गया हूँ। तो ये मेरा वो वोट है जो, और इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं चुनाव लड़ता हूँ हारने और जीतने के लिए नहीं। चुनाव के अंदर हमने अपनी लड़ाई लड़ती है, अपने लोगों की आवाज़ उठाने के लिए लड़ते हैं। फैसला जनता का है, हमने ईमानदारी के साथ खिदमत की है। कोई जीते कोई हारे, काम तो इमरान ही करेगा। एमपी यहाँ पर एमपी एमपी के होने का ना होने का कोई मतलब नहीं है, काम तो मैं ही करूँगा।
ये जो एमपी हैं हाजी फजलुर रहमान, ये कोई काम नहीं करते हैं।
आप सुबह को आके देख लीजिए काम का तरीका। आप अगर सुबह को मेरे घर पर आएंगे आपको पाँच सौ आदमी मिलेंगे यहाँ, सारा जाम रहता है, सब काम करेंगे, काम तो हम ही करेंगे, काम तो कोई करने वाला है नहीं ना, काम इनके बस का है, इनके बस का भी नहीं है, बेचारे फैक्ट्री वाले लोग हैं, फैक्ट्री चला सकते हैं, इसके अलावा कुछ कर नहीं सकते ये, इनके बस का भी नहीं है, कुछ करके दिखा दिखा दें। पूछ लें आप, जनता में पूछ लें, रिक्शा वाले से पूछिए, सड़क वाले से पूछिए, किसी से ही पूछिए आप, आपको बताया कि काम कौन करे, काम इमरान ही करेगा। सरकार किसी की भी आए काम तो हम ही करेंगे।
एक बात और सुनने में आई, चूंकि आप इतना खुल के बात कर ही रहे हैं, आपके जो चचा हैं और मेरे ख्याल से आपके राजनीतिक गुरु भी रशीद मसूद साहब, जिनका इंतकाल हो गया, देहांत हो गया, लोगों ने कहा कि देखिए रशीद मसूद थे तो मुसलमान और तमाम ज़िंदगी पॉलिटिक्स भी दिल्ली की की, लेकिन रशीद मसूद को सब बिरादरियों को साथ लेकर चलना आता था। और ये भी कहा गया कि रशीद मसूद की ही कक्षा के, काजी मसूद की ही कक्षा के ये विद्यार्थी हैं जो आपको अलग अलग राजनीतिक दलों में दिखते हैं, चाहे वो कैराना के भाजपा सांसद हों, वो भी उन्हीं के पॉलिटिकल उससे आते हैं, चाहे वो दूसरी पार्टियों के नेता हों।
लेकिन पता नहीं क्या हो गया, रशीद मसूद सब बिरादरियों की राजनीति करते थे, उनके साथ गुजर भी जुड़े होते थे, उनके साथ सैनी भी जुड़े होते थे सब, लेकिन Imran Masood मुसलमानों के नेता बन के रह गए हैं और इसीलिए Imran Masood चुनाव लड़ते हैं, चुनाव हिंदू मुस्लिम हो जाता है, खुद भी चुनाव हारते हैं, दूसरों का चुनाव भी खराब कर देते हैं। ये बयान आया।
देखिए, रशीद मसूद साहब यूनिवर्सिटी थे सहारनपुर की राजनीति की और उन्होंने यहाँ से सबको पैदा किया, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन राजनीतिक परिस्थितियाँ जिस तरह की देश के अंदर बनी हैं, ख़ास तौर से 2014 के बाद जिस तरह से पोलराइजेशन हो रहा है, नरेश सैनी मेरा ही एमएलए मेरा ही बनाया हुआ है, नरेश सैनी कोई मुसलमान तो है नहीं, नरेश सैनी मेरा बनाया हुआ एमएलए। मेरे जो कैंडिडेट्स हारे वो कैंडिडेट भी बिल्कुल किनारे पर हारे, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। मेरे वोट के अंदर कमी नहीं आई, मेरे वोट आप रिकॉर्ड उठा लें तो 2012 के वोट में 2017 के वोट में कमी नहीं है, बढ़ोतरी मिलेगी आपको, कम, कमी कहीं नहीं है। संजय गर्ग एमएलए बने, संजय गर्ग को एमएलए मैंने बनाया, संजय गर्ग को खड़े होकर के ईमानदारी के साथ मैंने गठबंधन का रोल में रोल अदा किया और एमएलए बनाकर ले गया संजय गर्ग को मैं। तो ये मुसलमान तो नहीं है। तो मेरे ऊपर तो ये इल्ज़ाम लगाना बीजेपी के लोग लगा देंगे या मेरे जो विरोधी हैं वो लगा देंगे, उन्होंने अपना आप क्या किया है वो खुद नहीं बता पाएंगे। Imran Masood के ऊपर हिंदू और मुसलमान लगाना बोलना बहुत आसान है, लेकिन ये तो साबित नहीं कर सकते। अब तो प्रूफ है, प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती है। न, संजय गर्ग और नरेश नरेश सैनी दोनों एमएलए मेरे बनाए हुए हैं, इनके लिए ईमानदारी के साथ अपना चुनाव छोड़ करके इनके लड़ाता हूँ, मैं भी हार जाता हूँ। मैं तो कभी अपने चुनाव में टाइम ही नहीं देता, मैंने अपने चुनाव में कभी टाइम नहीं दिया, मैं हमेशा दूसरों के चुनाव में रहता हूँ।